नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं UKSSSC and UKPSC cracker में। तो उत्तराखंड लोक सेवा आयोग द्वारा बंदी रक्षक के जो है वो फॉर्म आ चुके हैं। तो स्टार्टिंग डेट आप देख सकते हैं पंद्रह तारीख से आप लोग भर सकते हैं फॉर्म और लास्ट डेट आपकी पाँच दिसंबर रहने वाली है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कंप्लीट कि किस तरीके से आप लोग फॉर्म भर पाएंगे अपनी मोबाइल से, ठीक है। अपने मोबाइल से यहाँ पर आप लोगों को डेस्कटॉप मोड ऑन कर लेना है, जिससे कि आप लोग अपने मोबाइल से ही पूरा फॉर्म भर पाएंगे। पूरी वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, इसकी डिटेल वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। एलिजिबिलिटी कंडीशंस की अगर हम बात करें तो बारहवीं पास कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो सीधे हम लॉगिन करेंगे, इसमें अप्लाई करने की प्रोसेस आपको बताएंगे। सबसे पहले आप लोग इंस्ट्रक्शंस पढ़ लीजिएगा। इसमें आपको अपने रजिस्ट्रेशन करना होगा, एजुकेशन क्वालिफिकेशंस, फोटोग्राफ्स, सिग्नेचर, सारी चीज़ें अपलोड करने के बाद सबमिट कर देना है। ये फॉर्म बिल्कुल निःशुल्क रहने वाला है, किसी भी तरीके की आपको फीस सबमिट करने की ज़रूरत नहीं है। तो सीधे हम अप्लाई नाउ के ऑप्शन में क्लिक करेंगे। सबसे पहले देखिए आपको यहाँ पे कैंडिडेट्स नेम डालना है, फादर्स नेम डालना है, मदर्स नेम डालना है। अगर आपने फॉर्म पहले भरा था, देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ रहने वाली है, अगर आपने फॉर्म पहले भरा था तो आप लोगों को इसको यस करना होगा, जिसमें कि आपकी जो डेट है वो कब से काउंट होगी, वो आपकी ए-, एक जुलाई 2020 से जो है काउंट होगी, ठीक है। तो आपको ये जो रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे आपको दिख रहा होगा वो कहाँ से मिलेगा, तो इसकी डिटेल वीडियो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो उसको देख के भी आप लोग कर लीजिए, या जीमेल में अपनी, ठीक है, गूगल मेल में अपना चेक कर लेना, जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वही डालें। तो बहुत से लोगों ने क्या गलती करी थी, पहले जो फॉर्म आया था फॉरेस्ट गार्ड का, तो उसमें उनने दूसरे जो भर्ती थी उसका रजिस्ट्रेशन नंबर डाल दिया था, इस कारण से भी उनके जो है रिजेक्ट हो जाएंगे। तो आप जब रजिस्ट्रेशन नंबर डालें तो ये चीज़ जरूर चेक कर लें कि जेल बन्दीरक्षक का ही वो रजिस्ट्रेशन नंबर होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें भरते हैं। अगर आप नए कैंडिडेट्स हैं 2022 में अगर आप आवेदन कर रहे हैं तो इसको आप लोगों को नो कर लेना होगा और आपकी जो डेट काउंट होगी, ठीक है, जो आपकी एज काउंट होगी वो 1 जुलाई 2022 से काउंट होगी। तो इसमें सारी चीज़ें आप लोगों को देखना है। तो ये सभी चीज़ों को करने के बाद आप लोग, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, काफ़ी लोग इसमें फंस रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए रिक्वायरमेंट एलिजिबिलिटी, तो इसमें जो 5 पॉइंट दिए गए हैं मैं हर एक वीडियो में आपको बताता हूँ, आप लोग फिर कमेंट करते हैं कि क्या इसमें करना है क्या नहीं करना है। तो 5 पॉइंट जो आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे, तो 5 पॉइंट में से सिर्फ एक पॉइंट आपका यस होना ज़रूरी है। अब देखिए बहुत से लोगों का एम्प्लॉयमेंट में रजिस्ट्रेशन नहीं होता, तो इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, कंपलसरी नहीं है, ठीक है। तो सीधी सीधी अगर आपके पास है तो आप यस करेंगे, ठीक है। तो यस अगर आप करते हैं तो इसमें आपको पूरी प्रोसेस बतानी होगी, आपका पंजीकरण संख्या कितनी है, किस दिन आपका पंजीकरण हुआ था, कौन से ऑफिस से, मतलब अल्मोड़ा से आया था, नैनीताल से, कहीं से, देहरादून से हुआ था, हुआ था, और वैलिडिटी कब तक है। मेन चीज़ एक्सपायर नहीं होना चाहिए, वरना आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगर आपके पास नहीं है पंजीकरण, सेवा योजन कार्यालय में आपका पंजीकरण नहीं है तो उसको आप नो कर सकते हैं। एम्प्लॉयड, अगर आप सरकारी संस्थान में कहीं काम करते हैं तो यस कर सकते हैं, पूरा ब्यौरा आपको देना होगा। अगर आप नहीं करते तो नो कर सकते हैं। तीस थर्ड पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इसमें पूछा जा रहा है कि क्या आपने अपनी हाई स्कूल, इंटरमीडिएट अथवा इसके समकक्ष स्तर की जो शिक्षा है वो उत्तराखंड से ही उत्तीर्ण करी है। मतलब अगर आपने सीबीएसई से करा है या उत्तराखंड बोर्ड से करा है, कहीं से भी अगर आपने उत्तराखंड के अंदर से केंद्र विद्यालय से या कहीं से भी करा है तो आप लोगों को इसको यस करना होगा, ठीक है। तो ये चीज़ों को आपको यस करना होगा। अगर आपने कोई अदर स्टेट से, राज्य से करा है तो आप लोग इसको नो करके चल सकते हैं। इसके बाद पूछा जा रहा है कि आपकी जो गार्जियंस है, आपके माता पिता हैं, क्या सरकारी संस्थान में काम करते हैं, तो अगर आप यस करेंगे तो आपके अकॉर्डिंग आप यस या नो कर सकते हैं। सरकारी संस्थान का मतलब है कि सेना व अथवा अर्ध सैनिक बलों में जो है काम किया हो।
फोर्थ पॉइंट जो कहा जा रहा है कि आपके माता पिता राज्य या अर्ध सरकारी संस्थान में सेवाएं जो हैं उत्तराखंड राज्य से बाहर में काम करते हैं, लेकिन हैं तो वो उत्तराखंड के ही, लेकिन कहीं उत्तराखंड से बाहर वो काम करते हैं, तो आप इसको यस नो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। फोर्थ पॉइंट का थर्ड पॉइंट भी कुछ इसी तरीके से रहने वाला है माता पिता से रिगार्डिंग। फिफ्थ पॉइंट रहने वाला है, क्या आप उत्तराखंड के स्थायी निवासी हैं जो आजीविका शिक्षा के उद्देश्य से उत्तराखंड से बाहर रह रहे हैं। अगर आपके पास उत्तराखंड का डोमिसाइल है, डोमिसाइल जिसको कहते हैं स्थायी निवास प्रमाण पत्र, तो आप इसको यस कर सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो नो करके चल सकते हैं, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है स्थायी निवास प्रमाण पत्र। फिफ्थ पॉइंट भी सेम रहने वाला है कि आपके माता पिता उत्तराखंड के स्थायी हैं लेकिन आजीविका के लिए उत्तराखंड से बाहर रह रहे हैं, ठीक है। तो काफ़ी लोग उत्तराखंड से बाहर रह रहे हैं लेकिन जो उनका स्थायी निवास प्रमाण पत्र है वो उत्तराखंड का ही है, ठीक है। तो इसको आप लोग अपने अकॉर्डिंग यस नो कर सकते हैं। और सबसे मेन चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, फॉर्म जितनी जल्दी आप लोग भरेंगे उतना सही रहेगा, क्योंकि बाद में बहुत सर्वर प्रॉब्लम जो है हो जा रही है और बहुत लोगों के फॉर्म नहीं भर पाए थे। पटवारी लेखपाल में भी बहुत लोगों के फॉर्म नहीं भर पाए थे और ये फॉरेस्ट गार्ड में भी बहुत लोगों के फॉर्म नहीं भर पाए थे। तो जितनी जल्दी हो सके आप लोग भर लीजिए, तभी ये वीडियो आपके लिए बनाई गई है कि आप लोग जल्दी से देखें और फॉर्म फिलअप कर पाएँ। डोमिसाइल की बात करें है तो यस कर लें, नहीं है तो नो कर लीजिए, ठीक है। डोमिसाइल होता है आपका स्थायी निवास प्रमाण पत्र, ठीक है। तो इसमें अगर हम यस करेंगे तो इसमें कौन कौन सी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी ये हम देख लेते हैं। तो यस अगर आप करते हैं तो आपको कैटेगरी मिल जाएगी, ठीक है। तो कैटेगरी में आप लोग फिजिकल हैंडीकैप जो भी आप रहते हैं, S C S T O B C, जैसे कि हम जनरल हैं तो जनरल में आपको यहाँ पे कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे। अगर आप ओ बी सी हैं, ठीक है, तो इसमें देखिए पूरे प्रोसीजर बदल जाएगा। ओ बी सी हैं तो कब आपका जो है प्रमाण पत्र रिलीज़ हुआ था, कहाँ से, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर से हुआ था, सिटी मजिस्ट्रेट से हुआ था, जो भी चीज़ जहाँ से भी आप आपका जो सर्टिफिकेट है वो रिलीज़ हुआ था, वो चीज़ें आप लोग कर सकते हैं। जैसे कि हम डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर करते हैं तो कब इशू हुआ था, पंजीकरण संख्या क्या रहने वाली है, किस दिन इशू हुआ था, ठीक है, और कौन से डिस्ट्रिक्ट से इशू हुआ था, तो ये सारी चीज़ों को आपको ऐसे करके फिलअप कर लेना है, ठीक है। तो अभी हम जनरल से देखते हैं, ठीक है। तो आप लोग अपने अकॉर्डिंग सारी चीज़ों को एक एक डेट को अच्छे से देख के फिलअप करिए। फिजिकल हैंडीकैप है तो यस कर सकते हैं, नहीं तो no. Ex army officer yes है, नो, ठीक है। तो ये फ्रीडम फाइटर के लिए यस नो कर सकते हैं। इसके बाद ये जो पॉइंट है आपका अनाथ बच्चों के लिए, तो ये पूरी चीज़ें आप लोग पढ़ लीजिएगा, इसके अकॉर्डिंग आप लोग अपने अकॉर्डिंग यस नो कर सकते हैं। और दूसरी चीज़, आपके पास डोमिसाइल होना अनिवार्य है, तभी आपको आरक्षण मिल पाएगा, वरना आपको आरक्षण नहीं मिल पाएगा, ठीक है। तो डोमिसाइल होना जरूरी है। इसके बाद आपको ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर अपना यहाँ पे डालना है, दोनों चीज़ों को आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है। इसके बाद ये अपना एड्रेस डालेंगे, जो एड्रेस आपका डोमिसाइल या आधार कार्ड में है उसी एड्रेस को आपको यहाँ मेंशन करना होगा। पिन कोड अगर आपका एड्रेस सेम है, ठीक है, आधार कार्ड का डोमिसाइल का सेम है, जहाँ आप रहते हैं वो सेम है, तो इसको आप लोग टिक कर सकते हैं, वरना अपना सेकेंडरी एड्रेस यहाँ पे मेंशन कर पाएंगे। आप लोग फॉर्म कहाँ से भर रहे हैं, अल्मोड़ा, बागेश्वर, नैनीताल, पिथौरागढ़, कहीं से भी आप लोग फॉर्म भर रहे हैं तो यहाँ पे अपना प्लेस डाल दीजिए। इसके बाद अपना सिक्योरिटी पासवर्ड जो है यहाँ पे डाल दीजिए, ठीक है। तो पासवर्ड आप लोगों को यहाँ पे मेंशन कर देना है, इन वर्ड्स का यूज़ आपको नहीं करना है, ठीक है। तो इसके बाद आपको सिक्योरिटी की कैप्चा कोड जो आपको यहाँ पे दिख रहा है उसी को यहाँ पे आप लोग डालिए। अगर आपका रॉन्ग आ रहा है तो इसको आप लोग रिफ्रेश कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम रिफ्रेश करेंगे तो दूसरा कोड आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा जिसमें कि एक शब्द छुपा हुआ मिल रहा है, ठीक है। एफ के बाद जो आप देख रहे होंगे ये जी है, ठीक है। तो ये जी है, तो एक दो बार रिफ्रेश करिए अगर आपको समझ में नहीं आता, इसके बाद आप लोग कंटिन्यू कर सकते हैं।
जब आप सारा डाटा फिलअप कर लेंगे उसके बाद आपको जो है कुछ इस तरीके का कंफर्म फिल इन्फॉर्मेशन आएगा। तो उसमें देखिए आपको बताना होगा कि नीचे आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन सारी मिल जाएगी। आपने जो जो डाटा फिलअप करा होगा, अपना नाम, फ़ोन नंबर, पिताजी का नाम, ठीक है, एड्रेस, सारी चीज़ें दिख जाएंगी। उसको अच्छे से देख लेना, अपनी डेट ऑफ बर्थ देख लेना, उसके बाद ही आप लोग इसको सबमिट करिए, ठीक है। तो इसके बाद आपको करेक्शन करने का जो है कॉलम नहीं मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि आपने सभी चीज़ें सही भरी हैं। तो इसमें आपको no I want to change something, अगर आपको कुछ बदलना है तो आप इसको टिक करिए। अगर आपकी सारी चीज़ें सही हैं तो आप लोग येस I have करके इसको टिक करेंगे और सबमिट के बटन में क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो हम जैसी प्रोसेसिंग कंप्लीट होगी तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करके click here to log in का ऑप्शन दिखेगा। जो आपने अभी अपना ईमेल आईडी और अपना फ़ोन नंबर डाला था और पासवर्ड डाला था, उसी से आप लोग लॉग इन करिए, ठीक है। तो हम लोग सीधे क्लिक here करते हैं और यहाँ पे आप लोगों को अपना या तो आप लोग ईमेल आईडी डालिए, चॉइस मिलती है, या तो ईमेल आईडी या फ़ोन नंबर में से एक चीज़ डाल सकते हैं। पासवर्ड सेम रखना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कैप्चा कोड फिलअप करना होगा। आपने ये प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद आपको नेक्स्ट प्रोसेस दिखेगी। तो इसमें आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन आपने पहले ही सबमिट कर दी। अब आपको education qualification, photographs, final review और प्रिंट आउट निकालने का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। तो एक बार आप अपना जो है पूरी डाटा यहाँ पे देख सकते हैं। नीचे अगर आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपका पूरा डाटा दिख जाएगा। और आप अगर आप करेक्शन करना चाहते हैं अभी भी तो कर सकते हैं अभी। तो अब आपको अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिटेल्स को फिलअप करना होगा। सबसे पहले आप टेंथ, ट्वेल्थ, अगर आपने डिग्री, डिप्लोमा कुछ भी करा है तो आप वो चीज़ों को एड ऑन कर सकते हैं। तो इसमें पहला जो ऑप्शन पूछ रहा है do you possess, ठीक है। तो इसमें आपको पूछ रहा है कि आपने हिंदी में आपको कार्य करने का ज्ञान है या नहीं है, ठीक है। तो ज़्यादातर लोगों को ज्ञान होता है तो वो लोग यस कर सकते हैं, ठीक है। इसमें कोई भी चीज़ घबराने की बात नहीं है, तो आप लोग इसको निश्चिंत होकर यस कर देना। तो अब देखिए, अब एजुकेशन क्वालिफिकेशन में सबसे पहले आप लोगों को टेंथ एड ऑन करना होगा। इसके बाद आपको जैसे कि टेंथ, यहाँ पे भी टेंथ डाल देंगे और यूनिवर्सिटी बोर्ड, ठीक है। तो इसमें आपको राज्य डालना होगा। तो उत्तराखंड सबसे नीचे का थर्ड ऑप्शन में आपको दिख जाएगा। तो अगर आपने उत्तराखंड से करा है तो आप उत्तराखंड डालेंगे, सीबीएसई से भी करा है लेकिन उत्तराखंड से करा है तो वो लोग भी उत्तराखंड ही डालेंगे। अब बात आती है कौन से बोर्ड से आपने करा है। तो बहुत से लोग केंद्रीय विद्यालय से भी करते हैं तो वो लोग केंद्रीय विद्यालय डाल सकते हैं। अगर आपने उत्तराखंड बोर्ड से करा है तो वो चीज़ आपको कहाँ पे दिखेगी, ये, ठीक है। तो इसके बाद आपको ट्वेल्थ की जो है अपनी डिटेल्स फिलअप करनी होगी। यहाँ पे अपने ट्वेल्थ इंटरमीडिएट, इंटरमीडिएट उत्तराखंड कौन से बोर्ड से करा है, यूके बोर्ड या उत्तराखंड बोर्ड से, ठीक है। इसके बाद आपको कौन से ईयर में जो आपकी मार्कशीट रिलीज हुई थी वो डेट यहाँ पे। उसके बाद आपने साइंस से करा है या कॉमर्स से करा है तो यहाँ पे आप लोग सिर्फ अपना जो है स्ट्रीम है वो लिख दीजिए। इसमें आपको कोई भी सब्जेक्ट लिखने की जरूरत नहीं है। साइंस, कॉमर्स, आर्ट, एग्रीकल्चर, एक चीज़ आप लिखिए और ये जो दो कॉलम आपको दिख रहे हैं इसको आपको छोड़ देना होगा, ठीक है। तो इसमें आपको कुछ भी नहीं करना होगा। इसके बाद आप मार्क्स आप लिख सकते हैं कितने मार्क्स आपके आए थे। तो जितने मार्क्स आपके आए थे और जितने में से आए थे, जैसे कि सीबीएसई या ये रहता है आपका उत्तराखंड बोर्ड, तो उसमें पाँच सौ में से आपके जैसे कि साढ़े तीन सौ आए थे तो ऑटोमेटिकली आपकी परसेंटेज सत्तर परसेंट यहाँ पे हो जाएगी। इसके बाद आप एड ऑन में जो है ऐड कर देंगे, ऐड एजुकेशन क्वालिफिकेशन। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी क्वालिफिकेशन जो है एड ऑन हो चुकी है। तो अभी देखिए मैंने इसमें कुछ गलती कर दी है, यहाँ दो हज़ार सोलह लिख दिया, यहाँ दो हज़ार चौदह लिख दिया है। तो यहाँ से आप लोग इसको डिलीट करेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें भी काफ़ी ज़रूरी होती है बताना कि आप लोगों को करेक्शन किस तरीके से करना है। तो इसको आप डिलीट करके यहाँ पे ऐड कर देंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें ऐड कर दी और एड ऑन कर दिया।
ठीक है, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि हमारी चीज़ें सही हो चुकी हैं। ठीक है, अगर मैं ये नहीं देखता ये फॉर्म जो है गलत फिल हो जाता, तो एक एक पॉइंट को देखना बहुत ज़रूरी होता है। ठीक है, 2016 2018 ये चीज़ें हो गई हैं। इसके बाद अल्मोड़ा बागेश्वर मैंने ये कर दिया है, क्योंकि इसमें देखिए फिजिकल जो आपका रहेगा तो इसमें आपको दो सेंटर मिलेंगे, कहाँ पर आप देना चाहते हैं। तो प्रेफरेंस में पहला आप अल्मोड़ा बागेश्वर अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो देखते हैं कहाँ कहाँ है। अल्मोड़ा, बागेश्वर, चंपावत, देहरादून, गोपेश्वर, हल्द्वानी, हरिद्वार, खटीमा, कोटद्वार, नैनीताल, न्यू टेहरी, पौड़ी गढ़वाल, पिथौरागढ़, रानीखेत, ऋषिकेश, रुद्रप्रयाग, ठीक है, रुड़की, रुद्रपुर, श्रीनगर और उत्तरकाशी में से कहीं से भी आप लोग फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। इसके बाद आपका क्रिमिनल बैकग्राउंड तो नहीं है, नो कर देंगे। इसके बाद आपको ब्लैक लिस्ट तो नहीं करा है, उसको यस नो कर सकते हैं। अपनी ईमेल आईडी में आधार कार्ड, आधार कार्ड की संख्या यहाँ पे मेंशन करेंगे। इसके बाद आप लोग सबमिट कर देंगे। तो जैसे ही आप लोग सबमिट करेंगे तो इसके बाद आपको चेतावनी, वार्निंग कुछ इस तरीके का साइन आपको दिखेगा कि आपने सारी चीज़ें सही भर दी हैं। और अब आपको जो है अपनी फोटोग्राफ और सिग्नेचर को यहाँ पे मेंशन करना होगा। दस के बी से पचास के बी के बीच में टिक कर देंगे, कंटिन्यू कर देंगे। उसके बाद आपको कलर्ड फोटो जो है सबमिट करनी होगी और जो आपका सिग्नेचर होगा वो ब्लैक पेन से होना चाहिए। तो यहाँ पर आप लोग अपनी गैलरी में अगर आपने सेव करा होगा तो चूज़ फाइल में जाएंगे तो आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। वहाँ पर जाके आप लोग अपनी फाइल्स से जो है ये चीज़ें निकाल सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग देख लेना आपका जो रहेगा गैलरी, वहाँ से आप लोग अपनी फाइलों को अपलोड कर दीजिएगा। तो इसके बाद आप लोग जो है अपनी फोटोग्राफ्स को अपलोड कर देंगे। तो जेपीजी मोड जो है आपका होना चाहिए, जेपीजी मोड में ही जो आपकी फोटोग्राफ होनी ज़रूरी है। ठीक है, तो इसके बाद आप लोग अपनी फोटोग्राफ्स को या सिग्नेचर्स को अच्छे से देख पाएंगे। अगर आपने सभी चीज़ें सही करी हैं, क्रॉप करना है क्रॉप कर सकते हैं। तो देख के आपको यहाँ पे इमेज अपलोडेड आर करेक्ट, तो यहाँ पे जो है ऑप्शन आपको यहाँ पे आएगा, उसको टिक कर देंगे। अगर आपको कुछ गलत लगता है, क्रॉप करना चाहते हैं तो I want to crop images of photograph को टिक कर देंगे। तो उसके बाद सीधे सबमिट करते हैं। तो अब आपको सेव एंड कंटिन्यू करने के बाद फीस जो है ये बिल्कुल निःशुल्क रहने वाला है, तो आप लोग निःशुल्क जो है इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो अब इसको सीधे लास्ट जो प्रोसेस आप एक बार रिव्यू कर लीजिए, आपकी सारी डिटेल अच्छे से फिलअप हुई है या कोई गलती है तो उसको देखने के बाद आप फाइनल सबमिशन कर पाएंगे। अब जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो फाइनल सबमिशन के लिए यहाँ पे आपसे पूछेगा और डिक्लेरेशन के ऑप्शन में आपको यहाँ पे टिक कर देना होगा। ठीक है, तो टिक करेंगे, नीचे आपको सारी चीज़ें डिक्लेयर करनी है कि आपने सारी चीज़ें सही बनी भरी हैं, किसी भी तरीके की कोई भी गलती नहीं हुई है। ठीक है, तो यहाँ पे भी आप लोग टिक कर देंगे और इसको एक बार पढ़ भी लेना ज़रूर से, इसके बाद आप टिक करेंगे। ठीक है, तो अब जो है आप लोग इसको प्रिंट आउट ले सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप फॉर्म मोबाइल से भर रहे हैं तो इसको सीधे सेव कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप लोगों को click here to print out application form का ऑप्शन मिलेगा, तो इसको आपको सेव कर लेना है। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, कुछ भी आप अपने हिसाब से कर लेना है, या दुकान में साइबर कैफे से आप लोग इसको प्रिंट आउट निकाल लीजिए। कोई भी अगर आपको क्वेरी है कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हमारे साथ बने रहिए। जल्दी हम आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी दिलाएंगे और साथ में आपको टेलीग्राम में ग्रुप बनाया है तो वहाँ से जाके आपको सारा स्टडी मटीरियल्स प्रोवाइड हो जाएगा, तो वहाँ से जाके आप इसका SYLLABUS, इसके नोट्स वहाँ से प्राप्त कर पाएंगे। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।